दरसल हरीहरपुरी ने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट डाली जिसमें विधायक और वित्तमंत्री का फोटो लगा कर लिखा गया है कि वित्तमंत्री को हटाओ देश बचाओ जबकि विधायक जगनप्रसादगर्ग ने खुद 14 मार्च 2016 को वित्तमंत्री हटाओ देश बचाओ कहा था विधायक ने कहा था कि ऐसे वित्तमंत्री गलियों से आते हैं और गलियों में चले जाते हैं जिसे समचार प्लस ने बड़ी ही प्रमुकता से दिखाया था इसके बाद विधायक जगनप्रसादगर्ग ने आगरा SSP को अपने लेटर पैट पर लेकर एक तहरीर दी है जिसमें लिखा गया है कि हरिहर पुरी ने वित्तमंत्री के लिए गलत लिखा है इसमें जाच करवा कर मुकदमा दर्स करें इस तहरीर के बाद राजनीतिक गल्यारों में चर्चा तेज हो गई है क्योंकि विधायक किसी ने किसी मामले में सुर्खियों में बने रहते हैं फिलाल जगनप्रसादगर का कहना है कि महें तहरीहर पुरी को जेल भिजवा कर ही दम लेंगे जनता की वामना को नहीं समझा जनता क्या करें तुम हम पर एक साइज मतलगाओ एक साइज की वज़ए जो कस्टम है एक परसंट की के दो परसंट लगा तो दूसरे कहते ही तू आठ से तसाजा तेरा चपन होगा ऐसे माँ बंदार होता है जब इस पूरे मामले पर मठ प्रशाशक हरीहरपुरी से बात की गई तो उनका कहना था कि विधायल जगन परसाद गजने को उस समय पहले मंदिर के ताले तोड़े थे जिसमें मंदिर की तरफ से डखैती और मुकदमा दर्स कराए गया था जो हाल ही में 26 अक्टूबर को इलहावार फास्ट रेक कोर्ट में सुनवाई होगी यही बात हरीहरपुरी ने सोशल मीडिया पर डाल दी इसी को लेकर विधायक चट पता रहे हैं इसके कारण उन्होंने तहरीर दी है 26 अक्टूबर को निर्धारित होनी तो इस कारण से शायद विधायक जी जो है थोड़े से चट पटा गए हैं यहाँ अनिर्णे की स्तिती में था तो वहाँ जाना है तो इसी का चुकिये समाचार पत्रों में ग्यात नहीं वा था इस समाचार को मैंने एक सोशल मीडिया का माध्यम मैंने उठाया कि इस माध्यम से शायद में उसकी अवगत करा दूँ तो उन्होंने शेर वाच्चियों को जानकारी के लिए मैंने एक पोस्ट डाला कि आप अब देखना होगा कि विधायक और मंदर के जगड़े में किस की होगी हार और किस के सर होगा जीट का सहरा विजी महाजा नियूज के लिए सियत शकील की रिपोर्ट